नमस्कार साथियों साथियों स्वागत है आपका आपके अपने channel Ombir Singh gardening and farming में। और साथियों आज हम देखिए ये बोतल जो हमारे घर में बेकार पड़ी रहती है ना, पानी पीने की बोतल, उनका reuse करेंगे, उनका जो ना कबाड़ से जुगाड़ बनाएंगे उसका। और उसमें आज हम चार तरीके से dhaniya लगाने की तकनीकी के बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें हम पानी और सिंडर में dhaniya कैसे लगाएं। तो सबसे पहला जो हमारा कदम ये है कि हमने बोतल पर निशान लगाया और उसको एक चाकू को गर्म करके और उसको काट लेते हैं, उसको दो हिस्सों में बांट लेते हैं, आध आधे आधा दो हिस्सों में बोतल को हम बांट लेते हैं। पहला कदम हमारा, पहला स्टेप ये है। दूसरे स्टेप में हम क्या करेंगे कि इसमें जो हमारा ऊपर का हिस्सा है उसमें कुछ छेद खोल लेंगे। तो देखिए हमने ये दो हिस्से कर लिए बोतल के, और अब इसमें हमने ये चाकू से काट के कर दिया। अब एक पेचकस लेके, स्क्रू ड्राइवर लेके उसमें गरम करके और उसमें छेद कर देंगे। हम इसमें थोड़ी थोड़ी दूरी पर इसके अंदर बोतल के छेद कर देंगे। जो ऊपर वाला पोर्शन उसमें, नीचे वाले में हम कुछ नहीं करेंगे, उसमें पानी भरने के काम आएगा, और ऊपर वाले में हम छेद कर देंगे। तो ये देखिए हम छेद कर देते हैं। तो इस तरह हमने दो बोतलें काट के तैयार कर ली, उनमें छेद कर लिए। देखिए हमने ढक्कन में भी छेद कर दिए, चारों तरफ इसमें छेद हो गए। और नीचे का पोर्शन रखेंगे हम पानी भरने के लिए। तो अब ये काम करने के बाद अब हम चलते हैं अपने आ, पहले हम बीज को, अब तीसरा जो स्टेप होगा हमारा, पहला स्टेप निशान लगाना बोतल पर, दूसरा हो गया उसको काटना, और तीसरा हो गया हमारा ये छेद करना। और इसके बाद चौथा जो हमारा स्टेप है उसमें क्या है, अब हमें लेना है अपना dhaniya बीज। dhaniya का बीज लेकर उसको साथियों धूप में सुखा लेंगे, क्योंकि इस बीज के अंदर एक्चुअली दो बीज होते हैं। ये बीज हम ले लेंगे, सुखा लेंगे और इसको एक सॉफ्ट कपड़े के अंदर लेके बहुत आराम से, जिससे कि बीज डैमेज ना हो, बहुत आराम को उसको दबा के दो हिस्सों में बांट लेंगे। ये देखिए एक बेलन से हम इस पर आराम से चलाते हैं कपड़े के अंदर और उसको दो हिस्सों में हम बांट लेंगे। तो ये दो तीन बार आप करके देखें, जब ये टूट जाए, अगर आप अच्छी तरह सुखा लेते हैं ना तो ये बहुत आराम से टूट जाता है और टूट के ये दो हिस्सों में बीज हमारा बढ़ जाता है। वैसे तो ये साबुत भी जमी आता है नमी पाके, लेकिन दो हिस्सों में तोड़ लेते हैं तो जल्दी जमाता है। अब इसका हम क्या करेंगे, अब आ जाते हैं हम अपने टेरेस गार्डन में, और वहाँ हमारे पास देखिए ये सिंडर रखा हुआ है। सिंडर के में से हम जो हमारा ऊपर का पोर्शन है बोतल का, ऊपर के पोर्शन में जो बोतल के, उसमें ये जो सिंडर है ना हमारा, इसको भर लेते हैं।
इसको हम इस बोतल के अंदर भर लेंगे और इस सिंडर के ऊपर एक परत हम हल्की सी पतली सी, हल्की पतली सी एक परत हम Cocopeat की चढ़ा देंगे। Cocopeat लेके और उसमें एक परत हम Cocopeat की चढ़ा देंगे। नीचे वाली बोतल जो हम रखेंगे वो रखेंगे पानी के लिए। तो ये देखिए हमने इस यहाँ पे एक Cocopeat की एक परत डाल दी। अब ये जो Cocopeat की ये परत होगी इसके ऊपर फिर हम डालेंगे बीज। जो हमारा दो टुकड़ों में बांटा हुआ बीज है उसको इस Cocopeat की परत के ऊपर बीज को हम बिखेर देंगे, छिड़क देंगे उस पर, और उसके ऊपर भी एक Cocopeat की एक हल्की सी परत हम इसके ऊपर चढ़ा देंगे। तो ये देखिए बीज के ऊपर एक Cocopeat की परत हम चढ़ा देते हैं और इस पर हल्की सी परत के ऊपर फिर हम इसमें इसको दबा के पानी छिड़क देते हैं। हल्का सा पानी का स्प्रे कर दीजिए तो ये बीज की जो हमारी कार्रवाई है वो पूरी होगी। अब नीचे वाली बोतल में हम भर देते हैं पानी, और पानी भर के ये जो बोतल है ऊपर वाली ये इसके अंदर रख देंगे। तो देखिए वो नीचे पानी भर के बोतल में और उसके ऊपर जो है बीज वाली ऊपर का जो पोर्शन बोतल का उसके अंदर हम इसको रख देते हैं। तो हमारा ये जो सिंडर में जो हमारा एक तरह से hydroponic वाला विधि वो पूर्ण होगी। दूसरी विधि, अगर आपके पास सिंडर नहीं है तो आप बजरी ले लीजिए। नीचे के हिस्से में देखिए दूसरी बोतल हम करके दिखा रहे हैं, ऊपर के हिस्से में हम बजरी ले ली, बजरी के ऊपर थोड़ा सा वही Cocopeat डालेंगे, उस पर फिर हम धनिए का बीज और बीज पे पानी छिड़क के और उसको रख देंगे। तो ये तकनीकी वो तो हमारी सिंडर से हो गई। ये हमने देखिए Cocopeat इसके ऊपर डाल ली और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा बीज और पानी छिड़क देंगे। जो तरीका हमने सिंडर में अपनाया वही इसमें। तो ये एक तरह से hydroponic तकनीकी का ही रूप है। इसमें पत्थर हम जिससे कि हमारा धनिया नीचे ना निकल जाए, नीचे पानी भरा हुआ बोतल में उसमें रख देते हैं। तो ये जल्दी इसमें देखिए बीज छिड़क दिया, बीज के ऊपर हल्की सी हम Cocopeat की परत चढ़ा देंगे। तो इस तरह ये देखिए Cocopeat ले लेते हैं और हम उसके ऊपर डाल देते हैं और फिर हल्का सा इसके ऊपर जो ये परत चढ़ा के Cocopeat की और इसके ऊपर हम फिर पानी, इस पानी की बोतल में रख देते हैं। पानी की बोतल में रखने के बाद और कुछ इसके ऊपर पानी छिड़क देंगे। तो ये दूसरी तकनीकी हमारी हो गई हमारी बजरी में, बजरी और पानी में धनिया के उगाने की। एक सिंडर में हो गई, एक ये हमारी इसके अंदर हो गई बजरी में उगाने की तकनीकी। तो इससे बहुत जल्दी जमा होता है, नीचे जड़ निकलनी शुरू हो जाएंगी। कोई बोतल हमारी पारदर्शक है, कुछ दिन में जब पानी गंदा हो जाए तो इसको बदल दें। तो ये करके प्रक्रिया हमें इसके साथ करनी है। तीसरी धनिया उगाने की तकनीक हम अपनाएंगे grow bag में। grow bag के अंदर हमने गार्डन सॉइल के साथ Vermi compost, cocopeat, सैंड और जो हमारा नीम केक होता है वो, और कुछ फफूंदीनाशक, एक इस तरह का हमने soil Mixture तैयार किया हुआ है और उसे grow bag में भरा हुआ है। इसको इसके अंदर हम बीजों को बिखेर देंगे। ये देखिए, जो हमने दो हिस्सों में तोड़े हुए बीज हैं उनको बिखेर देंगे और इस पे थोड़ा थोड़ा सा Cocopeat डाल के और पानी का स्प्रे कर देंगे, पानी छिड़क देंगे इसके ऊपर। तो वो क्या होगा, हमारा भरपूर उत्पादन देने के लिए भरपूर पत्तियां इससे मिलेंगी हमारी धनिया की। तो इस तरह grow bag में हम धनिया उगा के और इस पे अब देखिए डाल देते हैं बीज के ऊपर हम हल्की सी परत चढ़ा देंगे Cocopeat की और इसके ऊपर फिर कर देंगे हम पानी का स्प्रे, पानी छिड़क देंगे तो इसमें नमी बनी रहेगी और इसमें बड़ी तेज़ी से जमाव होगा। तो बीज पर अब हम नमी बनाए रखने के लिए पानी छिड़क देते हैं। देखिए, आप स्प्रे मशीन से भी कर सकते हैं, आप हाथ से कर सकते हैं हल्के हल्के। तो ये हो गया हमारा। इसके बाद हमारा जो potting mix है, मतलब बिना मिट्टी के, हमने पानी में किया, हमने सॉइल में किया, soil Mixture तैयार करके अब potting mix है। इसमें हमने क्या किया, दो ही चीज़ ली, Vermi compost और Cocopeat. आधा Vermi compost आधा Cocopeat ले लिया। अब इसको एक गमले में लेके और इसमें अपने धनिया की बुआई कर देंगे। तो इसमें हम बिना मिट्टी के धनिया उगाते हैं। इसमें हमने Vermi compost Cocopeat लेकर गमले में अपना भर लिया और जो हमारा बीज है दो टुकड़ों में तोड़ा हुआ उसको हम इसके ऊपर छिटक देते हैं, जैसा कि हम बाकी बाकी विधियों में किया। और हल्की सी परत अपनी एक Cocopeat की बना के पानी छिड़क देंगे। तो ये हमारा धनिया उगाने की चौथी आसान सी हमारी तकनीक हो जाएगी। और इस प्रकार आज हमने सीखा चार विधियों से धनिया उगाने का तरीका। साथियों, आगे अभी तक आपने चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और देखिए ये हम छिड़क देते हैं, कमेंट करिएगा, लाइक करिएगा, जिससे कि आ, ये आपको वीडियो मिलती रहे तो बेल आइकन भी को भी दबा दीजिएगा। और इसको एक गर्म स्थान पे जहाँ पे इसको धूप और ओस मिलती रहे ऐसी जगह पर रख देंगे। तो साथियों, फिर मिलते हैं एक ऐसे ही वीडियो में एक नई तकनीक नई जानकारी के साथ। Thank you, नमस्कार।